असलाम लेकुम स्टुडेंट्स, हाव आ यू, आई होप यू विल बी फाइन, सेकेंड डियर फिजिक्स चैप्टर नंबर फर्स्ट का नेच्स टॉपिक स्टार्ट करते हैं, टॉपिक का नाम है अलेक्ट्रिक फील्ड एजा पोटेंशल ग्रेडियन्ट या इसको हम यू भी डिसकस करेंगे, बिट्वीन एलेक्ट्रिक इंटेंस्टी एंड पोटेंशल डिफरेंस, इस टॉपिक को एक्स्प्लेंट करने से पहले, हमें पता होना चाहिए, जो वर्ड ग्रेडियन्ट है, यह क्या है, स्टुडेंट चेंज होते हैं, वो दो तरहां की चेंजिस होती है आप डिसकस करते हैं, फार एक्जामपल, अगर कोई बोडी है, ठीक है, वो मूव कर रहा है, फ्रॉम पॉइंट A टू B, तो डिस्प्लेस्मेंट कवर करेगा, विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ऐसा बोडी, जिसमें चेंज आए, विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उस में हम टाइम को इंकल्यूड ना करें, ठीक है, ऐसे चेंजिस, जो विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो ना हूँ, लेकिन विद रिस्पेक्ट टू डिस्टेंस मेजर की जाएं, उसको हम बोलते हैं, गरेडियन्ट, ठीक है, अब वही परीवियस टॉपिक जो हमने वरिफर चार्ज क्यू नॉट रखा हुए, अब होगा क्या, यह हाई पोटेंशल है, यह लो पोटेंशल है, जो अलेक्टिक फील्ड लाइन्स हैं, वो पॉजिटिव से किस की दरफ आ रही है, नेगिटिव की दरफ, अच्छा, अब जो पॉइंट B है, वहाँ पर पोटेंशल V है, और जो पॉइंट A है, यहाँ पर पोटेंशल ZERO है, चार्ज पर पोजिटिव का साइन आपको नजर आ रहा है, जो पोजिटिव प्लेट होगी, यह इस पोजिटिव चार्ज को रिपेल करेगी, दफा करेगी, जो नेगिटिव प्लेट होगी, इस पोजिटिव चार्ज को व्हें पर सम स्थाइट जब इस की तरफ आ जाएगा तो क्या होगा यह Q4 प्लेट से चिपक जाएगा थीक है यहاں PL dir दिया जाएगी जो इनर्जी होगी हम चाहते हैं कि हम इसको क्या करें हम इसको पोटेंशल इनर्जी दें अच्छा हम परक्도 क्रूल पोटेंशल से हाई की तरफ भेजने के लिए हमें यहां पर कोई force apply करने पड़ेगी जब force apply होगी तो यह charge work करेगा आपको पता है work होता है जो ही आप force लगाएंगे तो यह displacement कवर करेगा और upward मूव करेगा ऐसी सूरत में कंडिशन क्या है चार्ज को जो है हमने एक किलूपियम की कंडिशन को भी आपने करना है मैंटेन करना है तो आप इसके लिए क्या करेंगे चार्ज को आप speedly move नहीं करवाएंगे ठीक है इसकी electromagnetic reason है कि जब चार्ज को अकर आप speedly move करवाते हैं तो इसकी energy कम होना शुरू हो जाती है तो आपने क्या करना है चार्ज का magnitude कम होना शुरू हो जाता है वो electromagnetic wave produce करना start कर देता है आप क्या करेंगे हम इसको speedly नहीं हम इसको slowly आइसकी से move करवाएं लिए तो क्या होगा हम इस पर क्या कर रहे हैं इस पर work करते हुए force लगा कर displacement कवर हुआ यानि कि work करते हुए इसको हम किसके तरफ ले कर गए हम इसको high potential की तरफ ले कर गए जब यह high potential की तरफ गया यानि कि इसको यहां पर work done हुआ work done हुआ तो इसको क्या मिली potential energy मिली ठीक है अब हम इसको mathematical explain करते हैं यह equation आपको नजर आ रही है potential at point B potential at point A equal to work done A B Q not यानि कि इस charge पर work हुआ इस charge ने move किया from point A to B ठीक है यहां से हमें क्या मिला यहां से हमें potential मिला अब कहता है work को हम calculate कैसा करेंगे work जो है dot product of force and displacement है यहां पर dot को replace करेंगे तो आपके पास आएगा F D cause of theta theta 180 क्यों पुट किया theta 180 इसके पुट किया यहां पर आपने पुट किया यहां पर आपने पुट किया यहां पर आपने पुट किया इसी work की value को आप किसमें पुट करना जाते हैं जो आपकी major equation थी यह वाली यहां पर आपने पुट किया work निकला आपके पास Q not ED क्या निकला Q not ED इसको जब आपने पुट किया तो आपके पास final relation निकला Q not Q not scanther हो जाएगा ED आ जाएगा VB minus VA equal minus ED VB minus VA को इसको हम change in potential भी जिए सकते हैं E as it is आएगा D को आप replace कर सकते हैं delta R delta R किसके बराबर होता है इसको आप भी कह सकते हैं D2 minus D1 ठीक है यानि कि इसने move किया from point A से point B delta V equal minus E delta R इसे equation आपको मिलेगी E equal minus del V over del R अब उसको explain करते हैं कि with respect to distance तो हो with respect to time नहों ठीक है अब इसकी definition बढ़ते हैं the quantity del V over del R यह rate of change of maximum value of potential with respect to distance del V क्या है potential ठीक है del R क्या है distance quantity del V over del R क्या बता रही है rate of change change है भी पताया था change होगा with respect to time नहीं होगा with respect to distance होगा rate of change है maximum value है potential की with respect to distance इसको हम बोलते है potential gradient यानि के charge था ठीक है positive 2 plates के दर्म्यान पड़ा होगा था uniform field था यह आद रखिका field हमेशे uniform होगा और equilibrium की condition होगी यानि कि जो charge की velocity होगी वो सेम रहेगी बार बार वो change नहीं होगी तो आप में क्या किया था जब वो point B से A की तरफ उसने move किया था तो due to attraction वो A पर चिपक गया था जबके हमें यह नहीं चाहिए हम तो जाते थे कि दोबारा move करे potential energy को gain करे अच्छा पहले उसके पास kinetic energy थी जब वो वापिस against the field move करता हुआ B की तरफ जा पहुचा तो उसको वहां से मिली potential और potential को हमने लिया in term of work जो उसने work किया था from point A से B जाने की पास तो उससे हमें यह relation मिला यह क्या है यह change है rate of change है ठीक है rate of change of potential with respect to time अच्छा अब आपने यह बताना है कि माइनस का sign का indicate कर रहा है negative sign जिना आप indicate कर रहा है direction of E जो है along decreasing potential क्या मतलब from low potential to high potential मैंने आपको अभी बताया और एक बार फिर बता रही हूँ जो charge है जैसे ही वह lower potential की दिख जाएगा जो आपका test charge है वो positive है positive test charge negative plate को जब attract करेगा तो वह वहीं पर रहना चाहेगा लेकिन हम उसको work करवा कर दुबारा ले जाएगी तो यही बता रहा है minus का sign यह बता रहा है जो charge है उसने move किया low potential से high potential की तरफ ठीक है अब अगर इसका हम unit निकालें तो जनाब डेल्टा वी potential है इसका unit volt होगा और distance का unit आपको पता है मीटर यह बन जाएगा वोल्ट पर मीटर intensity का unit दूसरा unit है यह फार्मूला आपने अभी पीछे पढ़ा एकवल F over Q यहां से force का unit क्या है न्यूटन चार्ज का unit क्या है कोलम यानि के न्यूटन पर कोलम आपके पास एक बहुत जबर्दसा important short question मनता है कि आपने प्रूफ करना है वोल्ट पर मीटर ब्राबर है न्यूटन प एक्स लेक्टर में बात करेंगे आपने इस लेक्टर को अच्छी तरह से read करना है ठीक है कोई concept या कुछ भी आपको समझ ना रहा तो आपने लाजमें पूरने है जैसा कि आपको पता है ना कि आपने first year में भी exercise वाले short question पर focus किया था similarly second year में भी short question पर no compromise आपने अच्छी तरह से exercise वाले short question भी करने है extra short question भी करने है MCQs जो topic आप पढ़ते हैं उसको daily behalf पर उससे रेली में जो MCQs थे उनको भी लाजमी डिसकस किया करें ठीक है और lectures के दौरान जो आपके पास examples आ रही होती है आप उनको भी लाजमी डिसकस किया करें अगर कोई क्लियर कोई बात आ बजना रही हो यह कोई बीश हो तो आप लाजमी शेयर किया करें ठीक है best of luck next lecture तक till then take care of yourself अलाहफेज